ऐसा क्या हुआ है कि लोग अपने फेवरेट एक्टर को कह रहे हैं कि आप जो भी कर रहे हो बड़ा वाहियात कर रहे हो, अब आपको ग्रेसफुली रिटायर होना चाहिए और अब आपको अमिताभ बनने की ज़रूरत है। मैं बात कर रही हूँ गोविंदा की। 90s में गोविंदा सबसे बड़े एंटरटेनर थे और 90s से लेकर अब तक भी इंडस्ट्री में गोविंदा जैसे एंटरटेनर नहीं आए हैं। हालांकि ये बात अलग है कि 90s में जहां गोविंदा टॉप पर हर साल मल्टीपल फिल्म्स करते थे, वहीं अब सालों में गोविंदा की एक आध फिल्म आती है। फिलहाल गोविंदा ने एक नया काम शुरू किया है। वो गाने गा रहे हैं और उन गानों की वीडियोस में भी खुद डांस कर रहे हैं। गोविंदा के डांसिंग के तो सब फैन हैं, सिंगिंग का टैलेंट भी उनमें है, ये देखने को मिला। लेकिन जिस तरीके के ये गाने हैं और जिस क्वालिटी के ये गाने बनाए गए हैं वो गोविंदा के स्टैंडर्ड के नहीं है। ये बी ग्रेड गानों की स्टाइल नजर आ रही है और लोगों ने इसीलिए गोविंदा के इन गानों को वाहियात कहा है और गोविंदा को कहा है कि आपको अब ग्रेसफुली रिटायर होकर सोचना चाहिए कि आपने इंडस्ट्री में बहुत अच्छा काम किया और उसे सोच कर ही खुश हो जाना चाहिए। गोविंदा ने अपने सोशल मीडिया पर अपने इन गानों के टीजर्स शेयर किए हैं। उनका रीसेंट हेलो song रिलीज हुआ है और ये song भी दूसरे songs की तरह लोगों को पसंद नहीं आया है। एक यूजर ने कहा कि सर आप 90s से बाहर आइए, हम 2022 में हैं। वहीं एक और ने कहा कि सर हम आपको देखना पसंद करते हैं, गानों के बजाय आप वेब सीरीज में क्यों नहीं आते। एक और यूजर ने कहा कि इज्जत से रिटायर होने में प्रॉब्लम क्या है, जिस तरह की चीजें आप इन दिनों कर रहे हैं इससे आपके फैंस बहुत शर्मिंदा होते हैं। अब आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा कि आपका जो कंट्रीब्यूशन था सिनेमा के लिए वो आपने कर दिया है और अब आपका टाइम अप हो चुका है। वहीं एक और यूजर ने कहा ये बहुत ही ज्यादा शर्मनाक है, Partner आपकी लास्ट अच्छी फिल्म थी, उसके बाद आपको अपनी टोपी टांग देनी चाहिए थी और बैठ जाना चाहिए था, रिलैक्स करके ये सोचना चाहिए था कि आपने सिनेमा को बहुत अच्छा कंट्रीब्यूट किया है। किसी ने कहा क्या बवासीर बना दिया, किसी ने कहा सर आपका टाइम गया लेकिन आपके फैन हैं, आपको पसंद करते हैं इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं। वहीं किसी ने कहा कि गोविंदा बद से बदतर बनते जा रहे हैं। कुछ इस तरीके से गोविंदा के इन नए songs पर लोगों का रिएक्शन आया है। कई एक्टर्स के साथ ये हो चुका है। ये उम्र ऐसी है जहां पर एक्टर जो लीड रोल्स प्ले करता आया है ताउम्र, वो कैरेक्टर या सपोर्टिंग रोल्स में नहीं जाना चाहता है। ये दौर अमिताभ बच्चन ने भी देखा था। हालांकि एक टाइम के बाद अमिताभ बच्चन को समझ आया और उन्होंने ग्रेसफुली जो हीरो वाले रोल्स है वो छोड़कर सपोर्टिंग और कैरेक्टर रोल्स करने शुरू कर दिए। हालांकि उनके लिए रोल्स दमदार लिखे जाते थे और यही कुछ ऋषि कपूर और अनिल कपूर ने भी अपने करियर में झेला है। ऐसे में गोविंदा नो डाउट उनमें टैलेंट की कोई कमी नहीं है, बस एक सही मार्ग उन्हें मिल जाए तो गोविंदा आज भी सबसे बड़े एंटरटेनर हैं इंडस्ट्री के। आप अग्री करते हैं या नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।